हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर orasore mouth ulcer tablet के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम orasore mouth ulcer tablet के बारे में बात करते हैं। Orasore mouth ulcer tablet में राइबोफ्लेविन, फोलिक एसिड, नियासिनमाइड और लैक्टिक एसिड बेसिलस शामिल है। ये आवश्यक प्रोबायोटिक्स और प्रोबायोटिक्स हैं जो चयापचय और पाचन के लिए महत्वपूर्ण हैं। यह टैबलेट दर्दनाक और परेशान करने वाले मुंह के छालों से रक्षा करती है और उन्हें ठीक भी करती है, साथ ही काफ़ी राहत मिलती है। इसके अलावा यह एक सुरक्षित और सिद्ध संयोजन है। यह शरीर में संबंधित पोषक तत्वों की आहार संबंधी आवश्यकताओं को पूरा भी करती है और उनकी कमी और संबंधित लक्षणों को रोकती है। यह दुनिया भर के स्वास्थ्य पेशेवरों द्वारा अनुशंसित है। यह मुंह के छालों का संपूर्ण उपचार प्रदान करता है और मुंह के छालों की सूजन, लालिमा और सूजन को कम करता है। साथ ही पाचन सहायता के लिए महत्वपूर्ण विटामिन की पूर्ति भी करता है। तो फ्रेंड, इस तरह से orasore mouth ulcer tablet एक पोषण पूरक है जिसका उपयोग मुंह के अल्सर के इलाज और पाचन में सहायता के लिए किया जाता है। राइबोफ्लेविन आवश्यक है क्योंकि इसकी कमी से मुंह और गले में सूजन और त्वचा पर घावों के साथ साथ मुंह के कोनों में दरारें विकसित होती हैं और नियासिनामाइड की कमी दस्त, मतली और उल्टी के साथ साथ मुंह और जीभ में घाव के रूप में प्रकट होती है। साथ ही फोलिक एसिड की कमी से विभिन्न गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों के साथ साथ मुंह और शरीर पर घाव हो सकते हैं। लैक्टिक एसिड बैसिलस स्वाभाविक रूप से आंत में होता है और पेट में सक्रिय होता है। उनमें पानी की मात्रा बढ़ जाती है और चयापचय प्रक्रिया की दर बढ़ जाती है और इस प्रकार यह आंत्र पथ में रोगजनक आक्रामक से रक्षा करने में सक्षम होता है। आप इस दवा को डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें, अनुशंसित खुराक से अधिक न लें। साथ ही गर्भावस्था या स्तनपान के दौरान इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। आमतौर पर इस दवा को वयस्क तीन से पाँच दिनों तक सुबह और शाम एक गोली लेते हैं। इस टैबलेट को बच्चों द्वारा लिया जाता है, लेकिन डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही बच्चों को दवाई दें। यदि एक हफ्ते के अंदर इसे लेने के बाद भी स्थिति में सुधार नहीं होता है और आपके लक्षण बिगड़ते हैं तो डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें।